जय हिंद साथियों, मैं आपका साथी भूतपूर्व सैनिक मनोज सिंह। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि सर जो agniveer भर्ती हुए हैं वो Permanent कैसे होंगे, क्या सरकार 25% को ही Permanent करेगी या ज़्यादा को करेगी। तो इसको लेके मैंने आपको समझाने के लिए एक बहुत अच्छा वीडियो बनाया है, पूरा जरूर देखना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो अपनी राय कमेंट्स में जरूर देना। और जो भाई बहन पहली बार चैनल से जुड़ रहे हैं, आपके फौजी भैया की जानकारी अगर आपको अच्छी लगती हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना। तो चलिए लेते हैं ये क्वेश्चन कि जो अभी agniveer भर्ती हुए हैं क्या वो Permanent होंगे? अगर होंगे तो वो कितना percent? आपको पता ही है कि गवर्नमेंट की तरफ से बोला गया है अभी तक आधिकारिक जो पुष्टि है 25% की है, लेकिन हमें नहीं लगता है कि 25% होंगे। जो अभी आने वाले, अभी नहीं, जो 2-3 साल और हैं, अगर ये योजना टिकी रही तो 2-3 साल के अंदर में और भी जो भर्ती हो रहे हैं, वो जो भी भर्ती हो रहे हैं, अगर उनका मेडिकल इशू ना हो तो वो सबके सब Permanent होंगे। वो क्यों होंगे, आइए आपको एग्जाम्पल के माध्यम से समझाता हूं। सबसे पहले फौज की अगर हम एक सबसे छोटी इकाई, मतलब कि देखो वैसे तो प्लाटून्स होती हैं, वो एक यूनिट का हिस्सा होती हैं। तो मतलब फौज जब आप ट्रेनिंग करते हो, आपका रेजिमेंटल सेंटर होता है, वहां के बाद आप जाते हो अपने रेजिमेंट में। जैसे मान लिया कि आप डोगरा में चले गए, अब डोगरा में आपने डोगरा रेजिमेंटल सेंटर में आपने ट्रेनिंग करी और उसके बाद में आपको डोगरा रेजिमेंट मिल गई 3 4 5 कुछ भी आपको अगर मिल गया वहां पे, तो आप भर्ती होने के बाद में आपकी प्रथम सीढ़ी वही आपकी रेजिमेंट होगी। अब एक रेजिमेंट के अंदर में इन्फेंट्री की बात करूं तो उसमें होती हैं आपकी 6 कंपनियां। एक कंपनी में 120 से लेकर 130 की स्ट्रेंथ होती है। और मैं आपको बता देता हूं कि 2020 से रिटायरमेंट सब जा रहे हैं, जो रिटायरमेंट जाने वाले हैं, जिनकी सर्विस पूरी हो चुकी है वो जा रहे हैं, लेकिन उनके बदले नई भर्तियां नहीं हुई है। पर ईयर 1 लाख से ऊपर लोग रिटायरमेंट जा रहे हैं, लेकिन अगर हम बात करें 2020 से लेकर अभी तक तो मुश्किल से 80,000 लोगों के इनरोलमेंट हुआ है। तो लाखों पद फौज के खाली पड़े हुए हैं और ज़्यादा दिन तक इनको खाली नहीं रखा जा सकता है। वो क्यों नहीं रखा जा सकता, आपको एग्जाम्पल के माध्यम से बताता हूँ। जैसे एक बटालियन होगी, इसकी 6 कंपनियां होगी, alpha alpha bravo Charlie delta, उसके बाद आपकी एसपी कंपनी, उसके बाद में आपकी होगी हेडक्वार्टर कंपनी। ये इन्फेंट्री की बात कर रहा हूँ। तो 6 कंपनियां, ठीक है, तो ये 6 कंपनी भी चलानी है। कंपनी के बाद में आप लोगों के कोर्स चलते हैं, आप लोग कमांडो कोर्स जाओगे, आप लोग जंगल वेलफेयर जाओगे, आप लोग आपको माउंटेन वेलफेयर का कोर्स मिलता है, और आपको section commander, drill instructor, PT instructor, ये कोर्स कभी भी बंद नहीं होते हैं, ये चलते रहते हैं। अगर इनमें आपको भेजना पड़ेगा तो उन स्ट्रेंथ को पूरा कौन करेगा। दूसरा, यूनिट की टेम्परेरी ड्यूटी होती है, जो कि आपको जाना पड़ता है। टेम्परेरी ड्यूटी में 5 दिन से महीनों तक लग जाते हैं, तो उस दौरान पर उनकी पूर्ति कौन करेगा। उसके बाद में फिर होता है आपका, आपको एनएसजी जाना है, आपको आरआर जाना है, उसके बाद आपको ईआरईज जानी है, जो कि 3-3 साल की ईआरईज होती हैं। वहां पर कौन आपकी बदली करेगा, आरआर में कौन आपकी बदली करेगा। अगर इसी प्रकार सिस्टम चलता रहा तो लेकिन फौज की बहुत कमी हो जाएगी। तो ऐसा नहीं है कि जो agniveer हैं ये Permanent, ये अब ये Permanent इसलिए होंगे क्योंकि रिटायरमेंट जाने वाले तो जा ही रहे हैं, लेकिन आने वाले उतनी संख्या में आ नहीं रहे हैं और फौज की संस्थाएं चलानी जरूरी है। इसलिए जो ये चीज़ें हैं इनमें बहुत दिन तक वैकेंसी खाली नहीं रख सकते हैं, इसलिए इनको पद भरना ही पड़ेगा। तो ये हो गया आपकी मतलब कि ज़रूरत की, हाँ इंडियन आर्मी को ज़रूरत है और वो अपने जो पोस्ट है उनको ज़्यादा दिन तक खाली नहीं रख सकती, इसलिए उनको नई भर्ती या जो agniveer आ रहे हैं उनको Permanent करना ही पड़ेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं agniveer की। एक रेजिमेंटल सेंटर में जो agniveer आ रहे हैं, अब जैसे मान लीजिए कुमाऊं रेजिमेंट में आए, अब वहां से बाईस कुमाऊं रेजिमेंट, उनकी इतनी लंबी रेजिमेंट है, तो भाई रेजिमेंट हर एक रेजिमेंट से रिटायरमेंट जाने में लगे हैं, कोई टू से जा रहा होगा, कोई थ्री से जा रहा होगा, कोई फोर से जा रहा होगा, कोई एटीन, कोई नाइनटीन से, तो उनके बदले भी तो वैकेंसी को पूरा करना है, भर्तियां उस ढंग से हो नहीं रही है। उसके बाद जो प्रमोशन है वो भी करना है, नायक सिपाही को लांस नायक बनाना है, लांस नायक को नायक बनाना है, नायक को हौलदार, हौलदार को नायक सूबेदार, नायक सूबेदार साहब को सूबेदार, तो ये रैंक भी तो बढ़ाने हैं, प्रमोशन भी तो करना है। सभी अगर रैंकधारी बन जाएंगे तो जो soldier है वो मेन जो रीढ़ की हड्डी है वो कहाँ से आएगा, ऐसे तो फौज कमज़ोर हो जाएगी। तो इसलिए फौज की जो ये agniveer हैं ये Permanent होंगे और कुछ टाइम के बाद में फौज की भर्तियां इनको जोरदार ढंग से करनी भी होगी। कई कई बार तो एक ही जगह यार उसके दो से लेकर तीन भर्तियां कराने की भी इनको आने वाले एक दो साल में जरूरत पड़ सकती है। तो ये होगी इन्फेंट्री। उसी प्रकार अगर कोर, अगर आपको मैं कोर की बात करूं, चाहे आपकी एएमसी हो गई, एएससी हो गई, देखिए हर कोर का अलग अलग काम है। जैसे सिग्नल का काम हो गया आपका दूरसंचार का, ठीक है, आपका एएमसी का काम हो गया आपको मेडिकल प्रोवाइड करने का, मेडिकल फैसिलिटी, मेडिकल हॉस्पिटल्स ये करने का, क्योंकि जवान है तो बीमार भी होंगे, कहीं युद्ध के मैदान में भी होंगे, तो सबको ट्रीटमेंट के लिए एएमसी की ज़रूरत पड़ती है। उसी प्रकार हमारे आर्मी सर्विस कोर है, आपने देखा होगा ट्रांसपोर्टेशन के लिए ज़रूरत पड़ती है, चाहे साग सब्जी हो, चाहे फौज का कोई भी काम हो, एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने के लिए ट्रांसपोर्ट की जरूरत पड़ती है, तो हमारी एएससी पूरा करते हैं। उसी प्रकार हमारे आर्मी ऑर्डिनेंस कोर है, वो हमें हथियार देती है, वो हमें कपड़े देती है, ड्रेस हमारा पूरा हमारा किट देती है बैटल का, हर वर्दी हमारे हमें ऑर्डिनेंस के थ्रू मिलती है, नई गाड़ियाँ हमें ऑर्डिनेंस के थ्रू मिलती हैं। और हर उसी प्रकार आप जब आप एक भर्ती होते हैं उसके बाद आपकी मैप रीडिंग चलती है, तो आपको पढ़ा जाता है हमारी एईसी के द्वारा, यानी एजुकेशन हवलदार के हवलदार के द्वारा या जेसीओ के द्वारा। तो सब ये संस्थाएं चलती रहेंगी, आते रहेंगे। और इनमें क्या हो, ये अभी देखो जैसे अभी एएमसी वाला है, वो एएमसी में एमएच में तो नौकरी करेगा करेगा, प्लस उसको इन्फेंट्री में भी जाना पड़ता है पोस्टिंग, क्योंकि यूनिट के आर रेजिमेंटल मेडिकल ऑफिसर की टीम होती है, उसमें तीन से लेके पाँच Nursingassistant होते हैं, तो यूनिट भी कभी दूर दराज फील्ड एरिया एटीट्यूड में रहती है, तो वहाँ हर जगह ज़रूरत होती है। पीस में भी यूनिट के अंदर में आपके आरएमओ रह सकते हैं और आपके मेडिकल स्टाफ जो होता है Nursingassistant वो आपके रहने ही होते हैं। यानी कि भर्ती आने वाले जो हैं उनकी संख्या हो गई है कम, जाने वालों की संख्या इस वक्त हो गई है ज़्यादा। तो अगर हम भर्तियां ना करेंगे तो जो हमारी फौज की ये चीज़ें हैं कमज़ोर हो जाएंगी।
तो अब इस कमजोरी को पूरा करने के लिए या तो फौज को दुगनी गति से भर्ती करानी पड़ेगी या जो ये agniveer हैं उनको जाके Permanent करना पड़ेगा। अब किस कंडीशन में agniveer Permanent होंगे और किस कंडीशन में नहीं होंगे, एक छोटे से पॉइंट के माध्यम से समझिए। अगर आप फिट हैं, अगर आप मेडिकल फिट हैं, आपको रोकने वाला कोई नहीं। अगर आप फिजिकल फिट हैं, मेडिकल, फिजिकल, मेंटल तीनों चीज़ों में अगर आप फिट हैं तो आपको Permanent होने से कोई नहीं रोक सकता। अब फौज के मेन इवेंट्स क्या होते हैं? BPT, PPT, road march, endurance बोलते हैं जिसको हम। अगर इसमें अगर आप फिट हैं तो आपको Permanent होने से कोई भी नहीं रोक सकता। ये सिर्फ बातें चिंदी रह जाएंगी पर पच्चीस percent वाली। पच्चीस percent के अंदर में वही आएगा जिसको कि मेडिकल इशू ज़्यादा होते हैं, ज़्यादा बीमार होता है, ज़्यादा हाथ पाँव शरीर में चोटें लगती रहती है, अपना ख्याल नहीं रख सकता है, इन लोगों को प्रॉब्लम आ सकती है। बाकी जो खुद का ध्यान रखे, अपने मेडिकल का ध्यान रखे, अपने मेंटल हेल्थ का ध्यान रखे, अपना फिजिकल ज़बरदस्त बना के रखे, यानी कि उसको पता है कि मुझे मेरी जो पाँच किलोमीटर की बीपीटी है उसमें मुझे एक्सीलेंट से नीचे कुछ आना ही नहीं है। अपना वर्टिकल ड्रॉप है, हॉरिजॉन्टल ड्रॉप है, इनमें मेरे को कभी फेल नहीं होना है। नाइन फीट डीच है, जिगजैग बैलेंस है, हंड्रेड मीटर का शूट है, इनमें मुझे कभी एक्सीलेंट से नीचे आना ही नहीं है। तो कोई मजाल नहीं कि आप Permanent ना हो। उसी प्रकार हमारे पीपीटी में होता है, देखो आपको सोलह सौ मीटर की दौड़ होती है, आपको एक्सीलेंट आना है, ठीक है। उसके बाद में वहाँ भी आपको फाइव मीटर सेटल होता है, ठीक है, आपके सीटअप होते हैं। तो इवेंट्स जो होते हैं उनमें आपको एक्सीलेंट आना है, उसके बाद कोई वजह नहीं कि आप Permanent ना हो पाएँ। ये मैंने एक छोटी सी कोशिश की है आपको बताने की कि जो अभी agniveer भर्ती हो रहे हैं वो पक्का ही Permanent होंगे, सिर्फ मेडिकल कंडीशन में वो बाहर जा सकते हैं और उनको लेना सरकार की मजबूरी है, क्योंकि मैंने आपको रेशियो बता दिया बटालियन का। उसके बाद भी एक फुल डिटेल वीडियो है कि हम Permanent कैसे हो सकते हैं, ये आई बटन पे वीडियो है, आप जरूर देख लेना, इससे आपको बहुत मदद मिलेगी और अपनी राय कमेंट्स में जरूर देना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।
दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए Ex-army soldier को डिफेंस की सबसे सटीक और सबसे आसान भाषा में जानकारी के लिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे जल्द मिले।